आप मेंसे कितने लोग हैं जिनको गुसा आता है? सबको आता है, जिनको बहुत गुसा आता है ऐसे कितने लोग हैं जिनको बहुत गुसा आता है? अब जो मैं बोलने वाला हुना, उसको ध्यान से सुनना जिन लोगों ने भी अभी अभी अपना हाथ उपर किया और बोला कि मुझे गुस्सा आता है, सब जूट, सब बक्वास, कोई गुस्सा नहीं आता आप लोग को, आप लोग जान बूच करके, एक्सेप्ट करना है इसको, सुनना है ध्यान से, आप लोग जान बूच करके, सोच समझ करके, अपनी मर्जी से गुस्सा करते हो, गुस्स तो करना ही पड़ेगा उसको रोक नहीं सकते तो गुस्सा क्या है यह डांस के जैसा है भाई कभी आप कहते हो कि मुझे डांस आया है डांस आप करते हो आपका मन करें तो आप डांस करो मन करें 10 गंटे करो मन करें रुख जाओ मन करें फिर करो मन करें ना करो मन करें कभी ना क आपने से कितने लोग जॉब करते हैं, तो आप जहां पर भी जॉब करते हैं, क्या नाम है आपका? तो जह भाई, कभी आपके साथ में ऐसा कुछ हुआ है, कि आपके जो बॉस है, उन्होंने बिना बात पे, किसी वज़े से उनका मूड खराब था घर पे, या किसी वज़े से बिजनस पे कोई प्राब्मिम चल रही थी, बिना बात के, आपकी बिना किसी गलती के, जबर्दस् कई बार हुआ है, और बहुत लोगे साथ तो रोज होता होगा, रोज होता है, कि बॉस के घर में कोई प्राब्लम हो, कोई उसका कुटा मर गया, आपकर करके सारा गुसा आपके उपर निकाल दिया, होता है, सब के साथ होता है, तो मुझे एक बात बताओ, कि जब आपके सा बारा नहीं होना चाहिए आपकोई भी है जो ऐसा करता है एनिवडी कोई नहीं करता तो क्या करते हो उस समय हम चुपचाप मूनीचे कड़ेकर के खड़े रहते हैं और सारी बाते सुनते रहते हैं बड़े ही प्यार से ये करते हैं अब दूसरी तरफ लिको, हम घर में हैं, और आपने से कितने लोग मैरेड हैं, जिनके दो बच्चे या तीन बच्चे या दस बच्चे या वीस बच्चे हैं, दो बच्चे, दो, दो. तो, आप अपने घर में बैठे हो, आरांए से टीवी देख रहे हो, आपका जो छोटा वाला वज बच्चा है, उर रोता रोता आपके समने आये हैं। को तो आपको ये बात समझ आजेगी जो अभी मैंने थोड़े पहले कही कि आपको गुस्सा आता नहीं है आप गुस्सा करते हो अपनी मर्जी से situations दो हैं एक जगे पर जहां पर आपको अंदर से पूरे तरीके से गुस्सा आ रहा है उसमें से इतना सा भी गुस्सा एक्सप्रेस नहीं हो रहा है क्यों कि वहां पर आपका नुकसान है आपको पता है कि भी या बॉस की आगे अगर मैंने गुस्सा किया बोलना तो बहुत दूर की बात है अगर आंखे दिखा दी उसको बॉस को तो मेरी वाट लग गई मेरी नौकरी गई तो गुस्सा हमने नही किया अपनी मर्जी से दूसी तरह वो जो बच्चा है छोटा सा हमें पता है कि महां हमारा कोई नुकसान नहीं अगर मैंने बच्चे को मार भी दिया तो यह कहां जाने माला है क्या घर शोड़के चला जाएगा क्या पलट करके मुझे मारेगा क्या गालिया देगा क्या और यहां जोड नहीं चलता और जहां हमारा कहीं जोड नहीं चलता वहाँ पर भीगी बिल्न करके खड़े रहते हैं यह आदत पढ़ गई है हमारी habit बन गई है, अगर इस habit को हम सच में बदलना चाहते हैं, तो सबसे पहला तो step यह है, कि आप इस बात को accept करो, और इस बात की पूरी responsibility लो, कि मुझे गुस्सा आता नहीं है, मैं गुस्सा करता हूँ, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, responsibility लेनी है, अगर आप responsibility कभी लो ही ना, आप बोलते हैं, मुझे तो गुस्सा आता है, आता है, तो भाई है, टॉलेट आता तो करना ही पड़ेगा न, उसमें आपका तो कोई control ही नहीं है, बट अगर आप यह बोलना शुरू कर दो, कि मुझे गुस्सा आता नहीं है, मैं जान तो करके अपनी मर्जी से गुस्सा करता हूँ, तो आपके हाथ में control हैं.